G20 सम्मेलन का समापन हो गया, G20 से भारत को क्या मिला, आगे अब क्या होगा, ऐसे तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए ABP News के Foreign Affairs एडिटर आश्रीश कुमार सिंग ने केंद्रिय मंत्री जीतेन सिंग से बात की है, आप भी सुरिए भारत ने आज G20 की बहुत सफल सम्मेलन को कंक्लूड किया, प्रधान मंत्री मोदी ने जो बैटन है वो नेक्स्ट अध्यक्ष को पासाउन किया, लेकिन सबसे बड़ी बात ये रही कि जितने भी राष्टे अध्यक्ष यहां पर आये, सभी ने जाने से पहले भारत की अध्य चिता और जिस ग्रांड स्केल पर भारत ने इसको कंड़क्ट किया, उस पर खास तोर पर बात करने के लिए बेहत खास महमान, सबसे पहले तो मैं आपको कॉंप्लिमेंट करना चाहूंगा कि जिस तरह से वर्ल लीडर्स का हम रियक्षन देख रहे हैं, यह तो बड़ी ग्रांड स्केल पे आप लोगो ने इस G20 सम्मेलन को बता और अध्यक्ष कंड़क्ट किया, मैं आपसे सर अगर कुछ बड़े टेक पूछना चाहूं तो आप क्या कहना चाहेंगा, आपको क्या लगता है सबसे बड़े टेक अवेस कहा रहे हैं? इस परकार का कंटेंट भी नहीं और इसका श्रेव पूरी तरह प्रदानमंतरी श्री डेरेंजर मोदी जी को जाता है. क्या ये कहना आप सही होगा कि ग्लोबल नौर्थ और ग्लोबल साउथ जिसकी बात खुद प्रदानमंतरी ने की थी जी ट्वेंटी के शुरुआत के वक्त, उस में ग्लोबल साउथ का शायद सबसे बड़ा वाइस बनके, सबसे बड़ी ताकत बनके, लीडर बनके प्रदा की एगवाई में काम करता था आज दुनिया भारत की एगवाई में काम करने को तैयार है मोदी जी के नेतरित में एक सवाल आपसे जरूर करना चाहूंगा मैंने देखा कि प्रधान मंत्री ने आपने भी अवज़र्व किया कि बहुत स्ट्रेस दिया इस बात पर कि अब जो इ मीनिंग हो देता है वो इंस्टिटूशन तो आपको लगता है कि अब कम से कम इतने सक्सेस्फुल इसके बाद जहां पर हमने एफ्रिकन उनियन को भी सदसे बना दिया भारत को भी ये मौका मिलना चाहिए प्रधान मंत्री की सपील पर वर्ल्ड को सोचना चाहिए और ऐसा ह आगे है आज जैसे मोधी जी ने भारत मिडल इस्ट यॉर्प कॉरिडॉर की मल्टी मोडल कॉरिडॉर की कल्पना दे करके पाकिस्तान के वीटों को लगवग सवाप्त कर दिया वाफ कीजिएगा जो पाकिस्तान की मनमर्जी पर हम निर भरते क्या आप उपर से जा सकते हैं कि नहीं जा सकते एकसेस इसी परकार यदि ये फोरुम भी अपने तोर तरीकों को वक्त के तकाजे के साथ नहीं बदलेंगे तो दूसरे भी कल्प निकलाएंगे तो सर ये हम पाकिस्तान के पाकिस्तान से होकर नहीं निकलेंगे आप इसको कैसे देखते हैं और क्या हम अब हम ये कह सकते हैं कि चाइना के बन्सपत शायद सबसे जादा ताक्तवर देश बनकर भारत उभर रहा है जी हाँ जैसे मैंने अभी कहा कि अगर वक्त के तकाज़े के साथ अगर हम अपने आपको नहीं डालते तो या तो वक्त पिछाड़ देता है या दूसरे भी कल निकलाते है ठीक उसी तरह जैसे पानी का बहाव है अब कुछ समय के लिए आप उसको रोक सकते हैं लेकिन अगर बहुत देर तक रोकते रहेंगे मौसम बदलेगा फिजा बदलेगी पानी का बहाव बदलेगा जरास्ता दूसरा निकलाएगा आज यह जो भारत कॉरिडर की कल्पना मोधी जी ने रखी है इसमें जहां मैंने एक बार एक तरफ यह का कि जो मनमानी पाकिस्तान की होती थी उसको भी ट्रेस किया गया और दूसरा जो समय समय पर चीन की तरफ से इशारा आता था कि साब हम वहां से सड़क निकालेंगे वहां से निकालेंगे वहां से रूट निकालेंगे उसका भी उत्तर इसी में आ गया बिना कुछ कहे हुए एक बार फिर से मैं ABP News की तरफ से सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और यह है इनकी बहू पूरे दिन ओफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब यह करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP लाइब अ आपको रखे आगे